हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल cooking Mukhiya पर। आज हम बनाएंगे ऐसी रेसिपी जिसे बच्चे नाश्ता में खाएंगे और लंच बॉक्स में भी ले जाएंगे और खाकर आपकी तारीफ़ भी बहुत करेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। इसके लिए हमने एक प्याज और शिमला मिर्च को इस तरह से काट लिया है और इसे हम चॉपर में डालकर चॉप कर लेंगे। आप इसे काट कर भी ले सकते हो, इससे आसानी से हो जाता है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने अदरक और एक लहसुन को बारीक चॉप कर लिया है। अब यहाँ पे हमने ये कॉर्न लिया है। कॉर्न को हमने हल्दी और चीनी डालकर इसे उबाल लिया था। उबले हुए आलू को इस तरह से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो पोटैटो मैशर से भी मैश कर सकते हो। तो इस तरह से हमने दो आलूओं को मैश कर लिया है। अब यहाँ पे हमने जो सब्जियों को क्रश किया था ना, उसको हम डाल देंगे। इस तरह से आप अगर नाश्ता और लंच बॉक्स में बच्चों को देंगे तो सच में वो आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे और लंच बॉक्स पूरा फिनिश करके आएंगे। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई में एक चम्मच ऑयल को गर्म करके जीरा डाल दिया है, एक चौथाई टीस्पून। आप स्वाद के अनुसार इसमें हम लाल मिर्च डाल देंगे। अगर आपके बच्चे लाल मिर्च नहीं खाते हैं तो इसे ना डालें। यहाँ पे हमने एक कटोरी सेट कर ली है, इससे हमने डेढ़ कटोरी पानी डाला है। इसको थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। अब इसमें हमने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। अब उसी कटोरी से हमने एक कटोरी सूजी डाल दी है। सूजी आप कोई भी ले सकते हो और इसे हम मिक्स कर देंगे। बस एक डो फॉर्म में आ जाएगा, तब तक इसे हमें पकाना है। तो देखिए डो फॉर्म में आ गया है, इसे हम ढक देंगे। स्टफिंग को देख लेते हैं। तो यहाँ पे आधा टीस्पून हमने चाट मसाला, एक चौथाई टीस्पून हमने इसमें लाल मिर्च डाली है और स्वाद के अनुसार इसमें हमने नमक डाला है। यहाँ पे हम चीज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। बच्चों को ये बहुत ही पसंद होता है तो हमने यहाँ पे चीज़ डाला है और इसे हाथ से अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब हम डो को देख लेते हैं। तो देखिए डो अच्छे से सेट हो गया है। अब हमने एक उबला हुआ आलू को इस तरह से ग्रेट करके डाल देंगे और इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए अच्छे से हो गया है। तो इस तरह से स्टफिंग की हमने ये टिक्की बना ली थी। तो यहाँ पे हम नींबू के साइज़ का डो ले लेंगे इस तरह से। अगर ये थोड़ा सा चिपक रहा है तो थोड़ा सा ऑयल लगा लो। इस तरह से हम फैला लेंगे, पतला कर लेंगे इसको।
और इसमें स्टफिंग रख देंगे, अच्छे से इसे हम बंद कर देंगे। देखिए इस तरह से शेप आप अपने मनचाहे का आकार दे सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुंच सके। तो देखिए इस तरह से चाकू से हमने इसमें डिज़ाइन बना दिया है। ये देखने में भी अच्छा लगता है। ऑयल हमने पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तो इसमें हमने नाश्ता डाल दिया है। इसी तरह से हम देखिए दूसरा बना लिए हैं और ये बनाना बहुत ही आसान है। इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हो एक हफ्ते के लिए। तो देखिए हमने इस तरह से नाश्ता डाल दिया। गैस की फ्लेम अभी हमने लो टू मीडियम रखी है। तो इसे हमने देखिए पलट दिया है, इसे तुरंत नहीं पलटा है। इसी तरह से अलट पलट कर देखिए सेक लिया है। नाश्ता हमारा बनके तैयार हो गया है। इसी तरह से हम पूरा नाश्ता सेक लेंगे। एक हम आपको तोड़ के भी दिखाते हैं। ये सिर्फ दो सामान से बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, इसमें हमने एक कटोरी पानी डाल दिया है और इसमें स्वाद के अनुसार नमक और एक टीस्पून यहाँ इसमें ऑयल डाल दिया है। अब एक कटोरी ही हमने यहाँ पे सूजी डाल दी है। मेज़रमेंट आप किसी कप या कटोरी से करें। एक कप सूजी और एक कप पानी लें। गैस की फ्लेम हम स्लो ही रखेंगे। स्लो फ्लेम पर हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए इसे हम पका लेंगे, जिससे इसमें गुठलियाँ ना पड़े। तो देखिए ये बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है। देखिए पैन छोड़ने लगा है, ये डो के रूप में आ गया है। देखिए तो इसमें बहुत ही कम समय लगा है। अब इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। यहाँ पे हमने आलू लिए हैं, दो आलू को हमने उबाल लिया था, इसे थोड़ा सा ठंडा कर लिया है। अब इसे हम ग्रेट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने दो आलूओं को ग्रेट कर लिया है। अब इसमें सूजी थोड़ी सी ठंडी हो गई है, इसे ज़्यादा ठंडा ना करें। तो इसे हम आलूओं में डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो पहले हम इसमें धनिया डाल देंगे, कुछ मसाले भी डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने चिली फ्लेक्स डाला है और काली मिर्च डाली है। आप काली मिर्च कूट के भी डाल सकते हो, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ी सी हम यहाँ पे अजवाइन डालेंगे, हाथ से क्रश करके डाल देंगे, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है।
अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें जिससे मेरे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुंच सके। तो देखिए हमने अच्छे से इसे मैश कर लिया, ये बिल्कुल गीला नहीं है, आसानी से ये डो फॉर्म में आ जाएगा। जिस तरह से आप आटे को करते हैं ना, तो अच्छे से मिक्स कर लिया हमने। अगर आपका गीला हो तो इसमें आप चावल का आटा डाल सकते हैं, लेकिन हमारा ये बिल्कुल परफेक्ट बना है तो इसमें हमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अगर ये थोड़ा सा चिपक रहा हो तो थोड़ा सा ऑयल भी लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने एक बड़ी सी लोई बना ली है, इसे हम बेल लेंगे। तो देखिए आसानी से हो रहा है, ये बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। ये बहुत ही कम सामान में बन के तैयार हो जाता है, बस दो ही चीज़ों से। अब इसको हम किनारे काट लेंगे इस तरह से। आप अपने मनपसंद का आकार दे सकते हैं, जिस तरह से भी बनाना चाहें। तो हम इसको काट लेंगे। देखिए इस तरह से हमने काट लिया है, इसे हम निकाल लेंगे। देखिए कितने आसानी से निकल रहा है, ये बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। तो यहाँ पे हमने ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तो इसमें हम डाल देंगे। इसमें ऑयल थोड़ा सा अच्छा ही गर्म रहना चाहिए, जितना कढ़ाई में है उतना आप डाल दें। वो इसे तुरंत ना पलटें, थोड़ी देर में इसको पलटें। तो देखिए इसे अलट पलट कर हम क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो देखिए इस तरह से फूल गए हैं अच्छे से। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, एक बार आप बनाकर देखिए और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी। तो इसी तरह से हमने पूरा नाश्ता बना लिया है। देखिए देखने में ही कितना शानदार लग रहा है। तो एक हम आपको तोड़ के भी दिखा रहे हैं, ये ऊपर से क्रंची है, अंदर उतना ही सॉफ्ट है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, take care, bye.